हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ऑक्सफोर्ड स्टडी चैनल के इस लेटेस्ट वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं, ठीक है। और आज हम बात करेंगे इंटीग्रेशन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो डिटेट डिटोस टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे, जो एग्जाम में ये समझ लो कि जो क्वेश्चंस यहाँ पर बताए जाएंगे वो एग्जाम में फिक्स है आना, ठीक है मेरे भाई। तो ऐसे ऐसे मैं क्वेश्चंस लाऊंगा हर एक चैप्टर का, ठीक है, लेकिन एक्सरसाइज के बेस पे। जैसे हर एक एक्सरसाइज का एक वन बाई वन लेकर आऊँगा और सभी एक्सरसाइज आपको सॉल्व कराई जाएंगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये, ठीक है मेरे भाई। तो आज से स्टार्ट कर रहे हैं हम इंटीग्रेशन का लेक्चर नंबर वन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज रहेगी ये, सेवन पॉइंट वन के जितने भी क्वेश्चन हैं इंपॉर्टेंट उन सभी चीज़ों को बताया जाएगा। आप एक पतली सी कॉपी बनाएं, उसमें आप जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बताए जा रहे हैं उनको आप एक बार लिखते जाएँ, लगा क्वेश्चन को सॉल्व करते जाएँ, जिससे कि जैसा कि आप एग्जाम में पहुँचने से पहले एक बार एक बार देख लेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलेगा लास्ट टाइम में, ठीक है मेरे भाई। तो रही बात इतने दिन वीडियो बनाने की, तो किसी प्रॉब्लम में फंस गया था इसलिए मैं आपको वीडियो नहीं प्रोवाइड करा पाया। और जैसा कि आप जानते हैं मैं बोर्ड पे प्रोफेशनली पढ़ाने लगा था, तो अभी इस समय तो आपको बोर्ड पर नहीं कॉपी पे मिल रहा है पुराने तरीके से, लेकिन बहुत जल्द मैं आपके लिए बोर्ड का सिस्टम भी लाऊंगा। तो अभी इस टाइम तो आपको कॉपी पे मिलेगा, आगे आने वाले समय में मैं देखूंगा, ठीक है मेरे भाई। चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो लेक्चर। चलिए शुरुआत करते हैं। वेरी गुड आफ्टरनून सभी को, नमस्कार, राम राम, राधे राधे। देखना मेरे भाई, क्वेश्चन नंबर वन है, क्या है, साइन टू एक्स है, इसका समाकलन करना है। लेकिन आपको स्टेटमेंट दिख रहा होगा कि निम्नलिखित फलनों के प्रत्यवकलज, ठीक है, जो मैं स्टेटमेंट बोलूँगा उसके थ्रू मैं क्वेश्चन को सॉल्व करूँगा। निरीक्षण विधि द्वारा, मतलब क्वेश्चन को सॉल्व करना, किसके, निरीक्षण विधि द्वारा, ठीक है। जो पहला क्वेश्चन आपके बुक में है क्या है, साइन टू एक्स है, ठीक है। इसको निरीक्षण विधि द्वारा कैसे करेंगे, देखो समाकलन तो सभी कर लोगे, ठीक है, समाकलन तो बहुत ही आसान है, कोई दिक्कत नहीं ये, लेकिन निरीक्षण विधि द्वारा कैसे करते हैं इनको मैं देखेंगे, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। देखना मेरे भाई, जैसे क्या है क्वेश्चन नंबर वन है क्या, साइन टू एक्स, इसको हम कैसे करेंगे, निरीक्षण विधि द्वारा सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो देखो कैसे, जैसे चूंकि यहाँ पर हम जानते हैं कि d by d x of क्या, कि d by d x of जो है वो देखो साइन टू एक्स का हम ऐसे इसको मतलब चेंज करेंगे कि डिफ्रेंसिएशन में, ठीक है, कि डिफ्रेंसिएशन हम अगर किसका करें कि साइन टू एक्स आ जाए, डिफ्रेंसिएशन किसका करें कि साइन टू एक्स आ जाए। तो देखो मेरे भाई, अगर मैं कॉस टू, ठीक है, कॉस टू एक्स का अगर मैं डिफ्रेंसिएशन करता हूँ तो क्या आ जाएगा बताओ, कॉस टू एक्स क्या होता है, साइन टू एक्स, ठीक है, क्या हो जाएगा साइन टू एक्स, और जब टू एक्स का करेंगे तो इंटू में क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई। हमको निकालना क्या है, साइन टू एक्स का निरीक्षण विधि से, ठीक है। तो देखो साइन टू एक्स हमारे पास आ गया, आपके पास ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है, लेकिन आपको ये देखना पड़ेगा कि मैं किसका डिफ्रेंसिएशन कर दूं कि मुझे साइन टू एक्स मिल जाए, ठीक है। तो मैंने किसका कर दिया, कॉस टू एक्स का कर दिया, अब minus sine two x into में टू आ गया। तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, कैसे, देखो d by d x of d by d x of cos two x यहाँ पर हो गया, ठीक है, माइनस लगा देंगे, देखो टू को पहले लिख लो और साइन टू एक्स को बाद में लिख लो, लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं। हमको चाहिए क्या, साइन टू एक्स चाहिए। अगर मैं साइन टू एक्स यहाँ पे ले लूँ, साइन टू एक्स हमको मान चाहिए, तो देखो माइनस का दो जो है यहाँ पर इंटू में, जब इक्वल के इधर आएगा, इक्वल के इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा one by two d by d x of कॉस टू एक्स हो गया, ठीक है, कॉस टू एक्स हो गया। जब आप इसको आंसर में लिखेंगे, आंसर टाइप में जब आप लिखेंगे तो माइनस का वन बाई टू, माइनस का one by two d by d x यहाँ से हट जाएगा, कॉस टू एक्स आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आपका जो आंसर आएगा साइन टू एक्स का प्रतिअवकलज निरीक्षण विधि से, ठीक है, तो क्या होगा ये minus one by two cos two x, यही आपका मेरे भाई हो जाएगा आंसर, ठीक है। देखो मेरे भाई, अगर यही क्वेश्चन आपको ऐसे दे दे इंटीग्रेशन में कि मतलब आपको कुछ भी ना कहे, निरीक्षण भी ना करे, दे दे कि निम्नलिखित फलनों का समाकलन कीजिए, ठीक है, समाकलन कीजिए, साइन टू एक्स ऐसे दे दिया जाए तो आप कैसे करोगे, आपको जानते हो फार्मूले की सीट मैं पहले ही आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है, आपको वीडियो स्टार्टिंग में पहले वीडियो मिल जाएगी फार्मूला कि साइन टू एक्स का क्या होता है। देखो साइन टू एक्स का डिफ्रेंसिएशन होता है कॉस टू एक्स, लेकिन इंटीग्रेशन में अगर आप आओगे, ठीक है, तो माइनस का हो जाएगा कॉस टू एक्स, ये हो जाएगा, और टू एक्स क्या होता है वहाँ पर इंटू में होता है, लेकिन यहाँ पर क्या हो जाएगा वाई में, ठीक है। तो आप ऐसे लिख सकते हो minus one by two cos two x. देखो थोड़े से में ही हो गया, लेकिन अगर आपको प्रतिअवकलज कहेगा, ठीक है, निरीक्षण विधि से, तो आपको निरीक्षण विधि से इस तरह से करना है। अगर सिंपली आपको पूछेगा तो डायरेक्ट ये फार्मूला ही बन रहा है साइन टू एक्स, ठीक है, मतलब साइन एक्स, साइन एक्स का क्या होता है माइनस का कॉस एक्स, लेकिन एक्स के साथ क्या था कॉफिशिएंट टू था, तो बाई में क्या हो जाएगा टू हो जाएगा। तो आप इसको सिस्टमेटिक वे में लिखेंगे one by two cos two x. आशा करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, ठीक है मेरी भाई। चलो देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू। देखना दोस्त क्वेश्चन नंबर फाइव है ये आपके बुक में, लेकिन हमारे यहाँ क्या है क्वेश्चन नंबर टू, क्योंकि पहला क्वेश्चन मैंने आपको बताया क्वेश्चन नंबर टू रहेगा, लेकिन बुक में क्या है क्वेश्चन नंबर फाइव है। आप इसको टिक लगा लें, कॉपी में नोट करते जाएं, ठीक है मेरे भाई। देखो यहाँ पर क्या है साइन टू एक्स माइनस का फोर ई की पावर थ्री एक्स है, ठीक है। तो इसको देखो कैसे करेंगे, निरीक्षण विधि द्वारा ही करना है, ठीक है। अभी दो क्वेश्चन मैं निरीक्षण विधि पे ही बताऊंगा, ठीक है मेरे भाई। पहला क्वेश्चन निरीक्षण विधि पे था, दूसरा क्वेश्चन निरीक्षण विधि पे रहेगा। इसके बाद में सिंपली जैसे आपका क्वेश्चन आता है इंटीग्रेशन में वैसे बताऊंगा, अभी घबराना मत, ठीक है। ऐसे एक या दो नंबर में क्वेश्चन इससे पूछ लिए जाते हैं, तो इसको आप जरूर सॉल्व करें, ठीक है। देखो साइन टू एक्स है माइनस का फोर ई की पावर थ्री एक्स है, ठीक है। तो देखो साइन टू एक्स को अभी आपने निकाला था, क्या था minus one by two cos two x निकाला था कि नहीं निकाला था, यही चीज़ आप यहाँ पर लिख देंगे साइन टू एक्स वाले में, ठीक है। साइन टू एक्स वाले में आप यही चीज़ लिख देंगे, या मैं आपको बताता हूँ, जैसे यहाँ पर आप लिख लेना, चूँकि ये होता है डिफ्रेंसिएशन किसका होता है, देखो d by d x of sine two x हो जाएगा, ठीक है। साइन टू एक्स किसका हो जाएगा माइनस का, एक सेकंड, यहाँ पर क्या हो जाएगा कॉस टू एक्स, ठीक है, कॉस टू एक्स माइनस का हो जाएगा साइन टू एक्स इंटू में टू, ठीक है। ये आप जानते हैं, इसको आप और सिस्टमेटिक वे में लिखेंगे d by d x of cos two x is equal to minus का टू साइन टू एक्स, ठीक है, साइन टू एक्स हो जाएगा। साइन टू एक्स की आपको वैल्यू चाहिए तो आप साइन टू एक्स इधर लिख लें और इधर आपका हो जाएगा माइनस का वन बाई टू, जैसा कि मैंने आपको बताया था d by d x of हट जाता है और कॉस टू एक्स हो, हो जाता है, ठीक है। तो हमने क्या निकाल लिया, साइन टू एक्स का तो निकाल लिया, लेकिन हमको अभी किसका चाहिए, फोर ई की पावर थ्री एक्स का भी तो चाहिए ना, फोर ई की पावर थ्री एक्स का भी चाहिए। तो देखो मेरे भाई क्या करते हैं, डिफ्रेंसिएशन करते हैं किसका, कि हम जानेंगे कि किसका डिफ्रेंसिएशन होता है फोर ई की पावर थ्री एक्स, ठीक है। तो देखो माइनस का, क्योंकि आगे माइनस भी लगा था यहाँ पर, ठीक है, माइनस भी लगा था तो माइनस भी ले लेते हैं। अगर माइनस का फोर बाई थ्री क्या करते हैं, फोर बाई थ्री ई की पावर थ्री एक्स है, ठीक है। समझना क्या था कि माइनस का फोर बाई थ्री ई की पावर थ्री एक्स अगर डिफ्रेंसिएशन कर दें तो क्या हो जाएगा, देखो मेरे भाई बताना, यहाँ पर हो जाएगा माइनस का फोर बाई थ्री बाहर हो जाएगा, ई की पावर थ्री एक्स का ई की पावर थ्री एक्स ही हो जाएगा, लेकिन अगर थ्री एक्स का फिर डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। बात समझ पाए मेरे भाई आप। तो देखो थ्री से थ्री तो कैंसिल, थ्री से ये थ्री कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो बचेगा क्या, देखो d by d x of d by d x of minus का फोर बाई थ्री ई की पावर थ्री एक्स, ये होगा माइनस का फोर ई की पावर थ्री एक्स। देखो माइनस का फोर ई की पावर थ्री एक्स यहाँ भी, माइनस का फोर ई की पावर थ्री एक्स यहाँ भी, ठीक है। तो माइनस का फोर ई की पावर थ्री एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का फोर बाई थ्री ई की पावर थ्री एक्स, ठीक है। ये प्रति अवकलज हो जाएगा निरीक्षण विधि से, फोर ई की power three x is equals to कितना हो जाएगा, माइनस का फोर बाई थ्री ई की पावर थ्री एक्स। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जब हम आंसर लिखते हैं तो डी बाई डी एक्स क्या हो जाता है, हट जाता है, ठीक है। तो देखो साइन टू एक्स की जगह क्या लिखेंगे, माइनस का one by two cos two x लिखेंगे कि नहीं, बिल्कुल लिखेंगे, ठीक है। अब देखो माइनस, यहाँ माइनस का फोर ई की पावर थ्री एक्स, माइनस का फोर ई की पावर थ्री एक्स के बाद कितना आ गया, माइनस का फोर बाई थ्री ई की पावर थ्री एक्स। ये दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा जो क्वेश्चन नंबर फाइव है, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट था और आप इसको समझे होंगे। देखना दोस्त ये क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी बुक का है, ठीक है, और ये क्वेश्चन नंबर थ्री है। यहाँ पर देखो क्या लिखा गया है कि इंटीग्रेशन आगे लग गया है, एक्स स्क्वायर ब्रैकेट में दिया गया है one minus one by x square d x. देखो ऐसे क्वेश्चंस को आप कैसे करोगे, देखो ऐसे क्वेश्चंस ही दो मार्क्स में पूछ लिए जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन। देखो कैसे करोगे, देखो जो आपका एक्स स्क्वायर है ना, इसको आप अंदर ब्रैकेट में ट्रांसफर कराओ, तो एक्स स्क्वायर का अगर मैं वन से मल्टीप्लाई कराऊंगा तो कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर ही होगा। बताओ आप, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। देखो एक्स स्क्वायर का माइनस बीच में लगा, माइनस बीच में बीच में आप जैसे कि जो सिंबल है वही लगा दो, ठीक है।
एक्स स्क्वायर इंटू में वन बाई एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, देखो ऐसे लिख सकते हो, एक्स स्क्वायर इंटू में वन एक्स स्क्वायर और बटे में एक्स स्क्वायर है तो बिल्कुल एक्स स्क्वायर आप ऐसे ही लिख लें। आप ब्रैकेट पूरे के साथ लगा के डी एक्स यहाँ पर लिख दीजिए, ठीक है। देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि एक्स स्क्वायर तो था आपका पहले से ही, तो एक्स स्क्वायर ये आप लिख लो, माइनस का सिंबल लगाएंगे। देखो एक्स स्क्वायर बटे में एक्स स्क्वायर कितना वन हो जाएगा, जैसे दो बटे में दो क्या होता है वन होता है, तीन बटे में तीन क्या होता है वन होता है, एक्स बटे में एक्स क्या होता है वन होता है, तो उसी प्रकार से एक्स स्क्वायर बटे में एक्स स्क्वायर कितना हो गया वन हो गया, ठीक है। क्या हो जाएगा डी एक्स हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई। देखो आगे क्या करेंगे, आप जानते हैं कि ये फार्मूला बन रहा है किसका, देखना मैंने फार्मूले की सीट आपको पहले प्रोवाइड कराई, x की पावर n, अगर इंटीग्रेशन करना हो, डिफ्रेंसिएशन नहीं इंटीग्रेशन करना हो, तो x की पावर n plus का वन बटे में क्या हो जाएगा मेरे भाई n plus का वन। ये फार्मूला यहाँ पर लगेगा जी बिल्कुल लगेगा। देखना x की पावर टू है तो देखो पावर में एक जोड़ेंगे टू प्लस का वन और बटे में भी वही चीज़ है टू प्लस का वन, बात समझ पाए आप। माइनस का इंटीग्रेशन वन का करेंगे, जैसे कि अगर आपको कहीं मिल जाए इंटीग्रेशन, ठीक है, वन इंटू में डी एक्स, इसी तरह से मिलेगा, मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो ये क्या हो जाएगा एक्स हो जाएगा। ये नहीं कि कांस्टेंट का डिफ्रेंसिएशन जीरो होता है, लेकिन इंटीग्रेशन क्या होता है एक्स होता है, बात समझ पाए, ठीक है। तो देखो वन डी एक्स रहेगा तो क्या हो जाएगा डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा एक्स हो जाएगा और प्लस का एक सी आ जाता है कांस्टेंट टर्म, ठीक है। सी आप जरूर लगाएं, नहीं लगाएंगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप लगा दें, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा x की पावर थ्री बाई में थ्री माइनस का x plus का c, यही आपका मेरे भाई आंसर हो जाएगा, बिल्कुल आसान से, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, सबसे आसान आसान क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है मेरे भाई। आगे देखते हैं, देखना दोस्तों ये है क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक है, और हमारे यहाँ क्वेश्चन नंबर फोर। देखो क्या कहा गया है कि इंटीग्रेशन लगा है, ठीक है, रूट में x minus one by root का होल स्क्वायर डी एक्स, इसका आपको समाकलन करना है, ठीक है। समाकलन करना, जैसे आप समाकलन करते हैं, जैसे मैंने अभी यहाँ पर किया, कोई दिक्कत नहीं, सबसे आसान सा समाकलन है, ठीक है मेरे भाई। देखो ये दिख रहा है आपको a minus B का होल स्क्वायर, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है बताओ। फॉर्मूला क्या होता है a square plus b square minus का टू ए बी, बताओ कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। तो रूट एक्स का स्क्वायर क्या होगा एक्स होगा, जानते हैं आप। प्लस का सिंबल लगाएंगे, वन बाई रूट एक्स का होल स्क्वायर क्या होगा वन बाई एक्स होगा, जी बिल्कुल होगा। माइनस का सिंबल लगाएंगे, टू ए बी मतलब टू इंटू में रूट एक्स इंटू में वन बाई रूट एक्स, बात समझ पाए आप, बिल्कुल आसान है इंटीग्रेशन, कोई दिक्कत नहीं है मेरे भाई, ठीक है। देखो रूट एक्स ऊपर नीचे है, कट गया, कोई दिक्कत नहीं होगी। X plus one by x हो गया, माइनस का टू हो गया, और क्या हो जाएगा डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। इसका आपको अब इंटीग्रेशन करना है, कैसे करेंगे देखो यहाँ पर मैं लिखता हूँ, अलग अलग कर लो, x का डी एक्स के साथ, फिर प्लस का सिंबल लगाओ one by x d x के साथ, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। माइनस लगाएंगे टू डी एक्स, ठीक है। देखो x का क्या होगा, देखो आप जानते हैं कि x की पावर वन है तो क्या हो जाएगा, पावर में एक जोड़ेंगे और बटे में नीचे भी वही चीज़ करेंगे प्लस का। देखो मेरे भाई one by x d x integration में, ठीक है, one by x d x integration में क्या हो जाएगा, लॉग एक्स हो जाएगा। फॉर्मूला आप जरूर रिवाइज करें, बिल्कुल रिवाइज करें, ठीक है। और टू बाहर ले लेंगे और डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा मेरे भाई, डी एक्स का भी मैंने बताया था कि डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, एक्स होता है, एक्स, और एक कांस्टेंट टर्म आ जाता है सी, आप जरूर लगाएं। तो ये हो जाएगा x की power two by two plus का लॉग एक्स प्लस का लॉग एक्स और माइनस का टू एक्स प्लस का सी। ये आपका मेरे भाई हो जाएगा आंसर। सबसे आसान सवाल था, ठीक है। तो इसको आप नोट डाउन करें। देखना दोस्तों ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, ठीक है। देखो समझो इस क्वेश्चन को, कह क्या रहा है कि इंटीग्रेशन x की पावर थ्री है, माइनस का एक्स स्क्वायर है, प्लस का x है और प्लस का वन है, ठीक है मेरे भाई। ये क्वेश्चन है आपका, क्या ये क्वेश्चन सही है? नहीं नहीं, देखो यहाँ पर हो जाएगा माइनस, ठीक है। कैसा हो जाएगा, यहाँ पर माइनस हो जाएगा। आप इसको ऐसे माइनस कर लें, मैंने कर लिया, ठीक है, ये माइनस ही है और बटे में x minus का वन है। देखो इस क्वेश्चन को ऐसे करना है, कैसे करना है, देखो ऐसा नहीं करना है कि अलग अलग कर लो, बिल्कुल नहीं, ठीक है। देखो पहले इन दो टर्म में देखो कॉमन क्या मिल रहा है, कॉमन हमें तो एक्स स्क्वायर मिल रहा है जी, आप कहेंगे बिल्कुल मिल रहा है। तो यहाँ पर से एक्स स्क्वायर कॉमन लिया तो एक एक्स बचा, माइनस का सिंबल जैसे था वैसे लगा दिया, एक्स स्क्वायर था तो यहाँ पर वन बचा। देखो यहाँ पर भी कॉमन कुछ लेना पड़ेगा एक्स एक्स माइनस का वन में, तो जब कुछ नहीं कॉमन है तो वन कॉमन है, ठीक है। वन तो भैया हमेशा कॉमन रहेगा जहाँ कुछ नहीं कॉमन रहेगा, ठीक है मेरे भाई। बटे में एक्स माइनस का वन रहेगा जी, बिल्कुल रहेगा, डी एक्स लिख देंगे आप। देखो यहाँ पर जो दो बार है उसको एक बार लिख लो, मतलब x minus का वन दो बार था, एक बार लिख लिया। इसके बाद एक्स स्क्वायर प्लस का वन, ये चीज़ आप जानते हैं, फैक्टर आप जानते हैं, ठीक है। तो x minus का वन हो जाएगा, इंटर में पहुँचे हैं भाई, फैक्टर तो जानना पड़ेगा, ठीक है। क्या था कि x minus one x minus one यहाँ पर कॉमन था, मैंने एक बार लिख लिया, एक्स स्क्वायर यहाँ पर बचा, यहाँ पर प्लस का वन बचा। देखो एक्स एक्स माइनस का वन एक्स माइनस का वन क्या होगा, कैंसिल हो गया, क्या बचा देखो यहाँ बचा एक्स स्क्वायर और प्लस का वन डी एक्स, ठीक है मेरे भाई। अगर मैं इसको आगे और सॉल्व करूँ तो क्या हो जाएगा बताओ, ये हो जाएगा x की पावर n का फार्मूला क्या होगा, टू प्लस का वन, x की पावर n बटे में x, मतलब टू प्लस का वन, x की पावर n plus one बटे में n plus one, plus का वन बाहर ले लिया, डी एक्स का क्या होगा, x होगा और प्लस का एक c आ जाएगा। तो ये हो गया आपका x की पावर थ्री बटे में थ्री प्लस का x और प्लस का c, यही आपका मेरे भाई हो जाएगा फाइनल आंसर। आशा करता हूँ आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आया होगा।
देखना दोस्तों क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखते हैं और क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं। बहुत बार पूछा गया एग्जाम में, ठीक है मेरे भाई, तो एग्जाम में कई बार पूछा गया, इसको आप जरूर लगाएं। देखो क्या है कि इंटीग्रेशन में है सेक एक्स, ब्रैकेट में दिया गया sec x plus tan x, ठीक है, ये क्वेश्चन है आपका। देखो सेक एक्स को ब्रैकेट के अंदर जब हम कराएंगे मल्टीप्लाई तो ये हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, आप जी बोलेंगे बिल्कुल हो जाएगा, प्लस का सिंबल लगाएंगे, टेन के साथ भी कराएंगे तो ये हो जाएगा सेक एक्स इंटू में टेन एक्स, ठीक है मेरे भाई, क्या हो जाएगा सेक एक्स इंटू में टेन एक्स हो जाएगा, और ये हो जाएगा डी एक्स, क्या हो जाएगा मेरे भाई डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। देखो अब आप जानते हैं कि सेक स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला होता क्या है, बताओ। या तो आप ऐसे ऐसे भी कर सकते हैं, कैसे, sec square x d x को अलग कर लें इंटीग्रेशन से, प्लस का सिंबल लगाएं और सेक एक्स इंटू में टेन एक्स को भी अलग कर लें, क्या है टेन एक्स है ना, T A N tan x d x हो जाएगा, ठीक है। तो देखो सेक स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, टेन एक्स इंटीग्रेशन में, ठीक है मेरे भाई, इंटीग्रेशन में सेक स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, टेन एक्स हो जाएगा, ठीक है, टेन एक्स हो जाएगा, प्लस का सिंबल लगाएंगे, सेक एक्स टेन एक्स क्या कहेंगे, सेक एक्स टेन एक्स कहेंगे हम सेक एक्स इंटीग्रेशन में, और प्लस का सी, यही आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। ऐसे ऐसे ही क्वेश्चंस एक या दो मार्क्स में पूछ लिए जाते हैं सेवन पॉइंट वन से ही, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं, उन्नीस नंबर क्वेश्चन। देखो मेरे भाई कह क्या रहा है, सेक स्क्वायर एक्स बटे में कोसेक स्क्वायर एक्स, ठीक है, कैसे सॉल्व करोगे बताओ। देखो आप जब भी सेक और कॉसेक में मिले तो इसको देखो कैसे कर लेंगे कि वन बाई कॉस स्क्वायर लिख सकते हैं, आप कहेंगे जी बिल्कुल लिख सकते हैं। कॉसेक को क्या लिख सकते हैं, one by sine square x, one by sine square x d x, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या होता है कि जो सबसे नीचे होता है वो सबसे ऊपर जाता है, तो साइन स्क्वायर एक्स चढ़ा गया सबसे ऊपर अपने, ठीक है, और जो बीच वाला बीच से मल्टीप्लाई, तो क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स और डी एक्स तो रहेगा ही। आगे जब हम आपको और देखेंगे तो देखो क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर एक्स बटे में कॉस स्क्वायर एक्स क्या हो जाएगा, tan square x, tan square x, और यहाँ पर हो जाएगा प्लस का सी, ठीक है मेरे भाई, क्या हो जाएगा प्लस का सी हो जाएगा। लेकिन आप बताना कि टेन स्क्वायर एक्स का तो इंटीग्रेशन में कोई फार्मूला नहीं होता भाई ना, तो क्या होगा बताओ। देखो इसको हम करेंगे सेक स्क्वायर एक्स माइनस का one, sec square x minus का वन, कुछ नॉइज आ रही होगी उसके लिए सॉरी। देखो यहाँ पर प्लस का सी अभी नहीं, ठीक है, सेक स्क्वायर एक्स माइनस का वन लिख देंगे, डी एक्स लिख देंगे, यहाँ पर क्या लिख देंगे डी एक्स लिख देंगे, ठीक है। देखो सेक स्क्वायर एक्स का आप जानते हैं क्या होता है, टेन एक्स होता है, क्या होता है टेन एक्स होता है, और माइनस का वन इंटू में डी एक्स का क्या होता है एक्स होता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा प्लस का सी भी आप लगा सकते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा टेन एक्स माइनस का एक्स प्लस का सी, ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई तकलीफ नहीं, ठीक है मेरे भाई।
दोस्तों सेवन पॉइंट वन जो आपका था एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन, उनकी जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो एग्जाम में कई बार पूछे गए थे बार बार, उन सभी क्वेश्चंस को मैंने यहाँ पर बता दिया है। अब इसके बाहर एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन से तो कभी नहीं आया, ठीक है मेरे भाई। तो इन क्वेश्चंस को आप जरूर लगाएं, एक दो बार प्रैक्टिस कर लेंगे। सबसे आसान एक्सरसाइज है सेवन पॉइंट वन, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आप इन सभी क्वेश्चन को समझे होंगे। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई तकलीफ आप कमेंट बॉक्स में आप जरूर बता सकते हैं, उनको मैं जरूर पूरा करूँगा, ठीक है। और आपको वीडियो अच्छा लगे दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताया करें कि आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है मेरे भाई। चलिए आज के लिए बस इतना ही रहेगा। So thanks for watching, please subscribe the channel and press the bell icon for daily notification. I will meet you next session. Thank you मेरे भाई।